एविल ने कयान का चेहरा पकड़कर अपनी तरफ किया। आता है मुझको प्यार में जल जाना, मुश्किल है प्यारे तेरा बच के जाना, ये मेरा दिल प्यार का दीवाना। वो उसके चेहरे की एक एक नगोश को छू रही थी। ना जाने कितने ही अरसे बाद अपनी मनपसंद इंसान को छू रही थी वो। उसका दिल ही नहीं कर रहा था कि वो अपने एएसपी को छोड़े। कयान तो उसे भस्म करने वाली नज़रों से Evil को देख रहा था। उसे Evil से इतनी बेबाकी की उम्मीद नहीं थी, लेकिन वो बेबस था। कयान को Evil के वजूद से उठी महक उसके हवासों पर छा रही थी। वो और तेज़ी से उसे पीछे करने की कोशिश करने लगा, लेकिन नामुमकिन, क्योंकि कयान के हाथ पैर बंधे हुए थे। Evil मुस्कुराती हुई पीछे हुई। चलो एएसपी, मुझे पकड़ने के एक मौका मैं तुम्हें देती हूँ। कल रात शाम सात बजे क्लब में तुम्हारी एक पुलिस वाले बंदे को मारूंगी। अगर बचा सकते हो तो बचा लेना और मुझे पकड़ सकते हो तो पकड़ लेना।
तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी Evil, मैं तुम्हें जान से मार दूंगा।
कयान गुस्से से गुर्राया था। आहिस्ता आहिस्ता कयान काज़मी, मुझे मारने से बेहतर है अपने मुल्क के गद्दार लोगों को मारो। कयान का गुस्से के मारे हाल बुरा था। चलो अब मैं चलती हूँ एएसपी, फिर कल मुलाकात का इंतज़ार करूँगी। वो एक आंख मारते कमरे से बाहर निकली और पीछे कयान फिर से अपने आप को छुड़वाने की कोशिश करने लगा, जबकि वो उसे बाहर जाता देख परेशान हुआ था। अगर नायला ने देख लिया तो। लेकिन Evil को किसी बात की परवाह नहीं थी। Evil ने इधर उधर देखा लेकिन कोई नज़र नहीं आया। Evil ने उस घर को बहुत गौर से देखा था। उसके खूबसूरत लबों पर मुस्कुराहट आई थी। बाहर गेट की तरफ जाते हुए अपनी पिस्टल निकाली थी और बाहर खड़े गार्ड्स घर से किसी को आते देख मुंह खोले खड़े थे। मुंह बंद करो और दो मिनट बाद जाकर ऊपर अपने सर को खोल देना, मैं बांध कर आई हूँ। वो आम लहजे में बोलती गार्ड्स को हैरान कर चुकी थी। ठीक दो मिनट बाद अगर पहले गए तो ये गन की सारी की सारी गोलियां तुम लोगों को भेजे के आर पार कर दूंगी, आई समझ?
हाँ हाँ समझ गए।
गार्ड्स Evil को बाहर जाता देख रहे थे। वो ठीक दो मिनट बाद वो अंदर भागे थे और कयान को बंधा देख एक गार्ड के चेहरे पर हंसी आई थी।
बहुत हंसी आ रही है तुम लोगों को।
कयान ने गुस्से से कहा तो वो फ़ौरन सीधे हुए।
नहीं सर, वो आप खोलो मुझे, मुंह क्या देख रहे हो?
गार्ड से जल्दी से कयान को खोला तो वो अपने हाथों को देखने लगा।
तुम्हें नहीं छोड़ूंगा Evil.
वो दांत कचकचाते हुए बोला,
मिला ही अपने एसपी से।
हाँ मैं लाई हूँ। Evil ने मुस्कुराते हुए Monster से कहा, तुम कब ला रहे हो मेरी भाभी को?
बहुत जल्द सोच रहा हूँ कल चला जाऊँ, उससे ले आऊँ।
निकाह के बगैर लेकर आए तो मेरे हाथों कत्ल हो जाओगे।
करते हैं कोई प्लान, अब मेरा गुजारा भी नहीं तुम्हारी भाभी के बगैर।
खबरदार, मेरी मासूम भाभी को कुछ कहा वरना बहुत बुरा होगा।
Evil, तुम्हारी भाभी से मेरे बहुत पुराने हिसाब निकलते हैं, वो तो पूरे करने हैं ना।
जो भी करो लेकिन ये बात याद रखना, कितना हिसाब पूरा ना करना कि बदला लेते लेते उसे अपने से दूर कर दो।
ऐसा कभी नहीं होगा Evil, वो मेरी थी और मेरी ही रहेगी। एक दफ़ा वो मेरे पास आ जाए फिर उसे कहीं नहीं जाने दूंगा।
वो अभी तुम्हें आम सा बंदा अपना सावी समझती है। अगर Monster का पता चला तो अल्लाह को प्यारी हो जाएगी। Evil ने शरारत से कहा।
ऐसा कभी नहीं होगा, उसे इतनी जल्दी मरने नहीं दूंगा। अगर उसे पता चल भी गया तो उसे मेरे साथ ही रहना है।
वो सिगरेट की गहरी कश लगाता एक जुनून से बोला था, चलो जो भी करना है करो, लेकिन ध्यान रखना। और ये अमान कहाँ है?
कहाँ जा सकता है? पहले वहां गया था, धक्के मार के निकाल दिया था। अब घाट को लेकर गया है चंदा से मिलने।
लो जी, एक और आशिक पैदा हो गया।
हम गैंगस्टर ज़रूर हैं, लेकिन हमारे पास भी तो दिल है ना।
Monster मासूमियत के सारे रिकॉर्ड तोड़कर बोला, लेकिन अगर उस तवाइफ ने हमारे अमान का दिल दुखाया तो उसे उठाकर अमान के कदमों में फेंक दूंगी।
Evil, रिलैक्स, ये फैसला अमान करेगा, हम नहीं।
हम्म, लेकिन मैं किसी को भी हमारे बच्चों का दिल नहीं दुखाने दूंगी।
चलो कल लारेब से भी मिलने चलते हैं, वो हमें याद कर रही होगी।
हाँ, कल चलेंगे। अमान आज फिर हीरा मंडी में मौजूद था, लेकिन आज उसके पास उसका हथियार भी था और साथ में गार्ड्स भी थे। वो एक नज़र उस इमारत को देखता हुआ अंदर चला गया, जहाँ आज फिर गंगा बाई लड़कियों को डांस सिखा रही थी। गंगा फिर से उस लड़के को देखकर हैरान हुई थी। ओए बाबू, तू फिर आ गया, तेरे को सुकून नहीं है क्या? वो पान थूकते उसे तंज करने लगी।
गंगा, मुझे चंदा से मिलना है।
अमान का लहजा आम सा था। बाबू, तुझे पहले भी कहा था वो किसी से नहीं मिलती जब तक उसका दिल ना करे। तू फिर आ जाता है बार बार। अमान ने अपने गार्ड्स को इशारा किया जो अपनी अपनी बंदूकें उठाते हर किसी लड़की का सर पे रख चुके थे कि लड़कियों की चीखें निकली थी, जबकि गंगा बाई हैरानी से देखने लगी। क- कौन हो तुम?
वही जिसको आपने पहचाना नहीं। ये आपके लिए ज़रूरी भी नहीं है कि मैं कौन हूँ कौन नहीं। बस मुझे चंदा से मिलना है।
अमान अपनी बंदूक उठाता उसके पास टेबल पर रख चुका था कि गंगा भी सांस रोक गई थी। गंगा कुछ न बोली तो अमान मुस्कुराता हुआ चंदा के कमरे की तरफ जाने लगा।
जब तक मैं बाहर ना आ जाऊं यहाँ से किसी को भी हिलने नहीं देना। Okay sir.
उसमें से एक गार्ड बोला तो अमान चंदा के कमरे में चला गया। अमान ने चंदा के कमरे का दरवाज़ा खोला, जहां वो सफ़ेद पैरों तक आधा फ्रॉक पहने काले लंबे बाल बिखेरे सोई हुई थी। अमान कदम पा कदम चलता उस हसीन दोशीज़ा की तरफ चला जा रहा था। साथ में अमान का दिल भी धड़क रहा था। आज फिर वो उसके सामने थी जिसे देखने को वो कितने दिन से बेताब था। चंदा का चांद सा चेहरा चमक रहा था। वो बगैर मेकअप के भी बेहद खूबसूरत लग रही थी। अमान ने पूरा कमरा देखा जहाँ कहीं कहीं एक दो औरतों की तस्वीरें थीं। अमान ने मुस्कुराकर चंदा को देखा।
नूर।
वो आहिस्ता से पुकारता उसके पास खड़ा हो गया। उसका दिल ही नहीं कर रहा था कि चंदा उठे, वरना वो फिर से नफरत भरी निगाहों का सामना करना पड़ेगा। वो मासूम सी परी लग रही थी अमान को, लेकिन चंदा का उठना लाजमी था। अमान को उससे बात करनी थी।
नूर।
अमान ज़रा ऊंची आवाज़ से बोला तो चंदा किसी मर्द की अपने कमरे में मौजूदगी को महसूस करती जल्दी से उठ गई। वो अमान को देखती ही आंखें फैला गई।
तुम कौन हो? अम्मा, अम्मा! वो खौफज़दा होकर चिल्लाने लगी थी।
नूर।
अमान ने फिर से पुकारा, कौन हो तुम? और मैं नूर नहीं हूँ। तुम वही हो ना जो उस दिन भी मुझसे मिलने आए थे, लेकिन अम्मा ने मिलने नहीं दिया था। अमान उससे कदमों से उठकर अब उसके साथ बेड पर बैठ चुका था। चंदा उससे बैठते देख पीछे हुई थी। तुम यहाँ अंदर कैसे आए? अम्मा ने कुछ कहा नहीं? वो थोड़ी रिलैक्स हो गई थी और अमान तो उसकी खूबसूरत आंखों को देख रहा था, उसके हिलते लबों को देख रहा था। देख कितनी खूबसूरत थी वो अमान की नूर। अमान ने उसके चेहरे से नज़र हटाई और अपनी पेंट के पीछे से पिस्टल निकाल कर अपने हाथ में पकड़ ली। चंदा का तो पिस्टल देखकर सांस रुक गया। मुझे क्यों मारना चाहते हो? वो जल्दी से बोली, जबकि अमान तो उसकी बात समझने की कोशिश करने लगा, लेकिन जब समझ आई तो हंस पड़ा।
मुझे समझ नहीं आ रहा मैं आपको चंदा बोलूं या नूर। चलें चंदा बोल लेता हूँ, लेकिन जब आप मुसलमान होंगी तो नूर बोलूँगा।
जबकि चंदा अमान को अजीब नज़रों से देखने लगी थी। वो क्या कह रहा था? मुसलमान?
और हाँ, ये पिस्टल ये दिखाकर मैं अंदर आया हूँ।
वो मुस्कुरा कर कहने लगा। चंदा को अमान की मुस्कुराहट बहुत प्यारी लगी थी। तुम क्यों आए हो यहाँ?
आपको देखने आया हूँ चंदा।
लेकिन क्यों?
ये आपको बहुत जल्द पता चल जाएगा।
अगर तुम भी दूसरे मर्दों की तरह अपनी हवस पूरी करने आए हो तो हाथ में पकड़े इस पिस्टल से पहले मुझे मार देना। चंदा अमान के आने का गलत मतलब ले गई थी, जबकि अमान ये सुनता गुस्से में आया था। वो उठा, एक पैर बेड पर रखा और एक नीचे रख चंदा के ऊपर झुककर चंदा का जबड़ा दबोचा था। चंदा के मुंह से सिसकी निकली थी। अमान ने अपनी गिरफ्त हल्की की थी। चंदा हैरत से अमान को देखने लगी।
चंदा, एक बात याद रखिएगा, आइंदा हवस लफ्ज़ मेरे सामने ना बोलिएगा, वरना मैं कुछ गलत कर बैठूंगा।
अमान अपनी आंखें चंदा की खौफज़दा आंखों में गाड़ता हुआ बोला,
अमान मलिक को आपसे मोहब्बत है और मैं आपकी तरफ हर उठने वाली बुरी नज़र को आग लगा दूंगा।
चंदा हैरत से अमान को तकने लगी थी।
और आप मुझे हवस पूरी करने वाला समझ रही हैं तो यकीन करें मेरे पास लड़कियों की कोई कमी नहीं है। वो अलग बात है कि मुझ जैसे लड़के को आपसे प्यार हो गया है।
चंदा ने अमान को धक्का दिया तो अमान थोड़ा पीछे हुआ। <laughs> तुम जो कोई भी हो बाबू, मुझे तेरी बातें सुनकर हंसी आ रही है। चंदा जोर से हंसने लगी। मुझे प्यार नाम से नफरत है बाबू, और तू बात करता है एक तवाइफ से मोहब्बत की। लोग तो प्यार का नाटक करके तवाइफ बना देते हैं और तुम मुझे एक तवाइफ को, एक नाचने वाली को मोहब्बत दे रहा है। चंदा के लहजे में एक दर्द था जो अमान मलिक महसूस कर रहा था।
मैं कुछ नहीं जानता चंदा, बस इतना पता है कि पता नहीं कब कैसे मुझे आपकी ये गहरी नीली आंखों में देखते ही देखते आपसे प्यार हो गया था।
तू जानता है बाबू मैं एक हिंदू हूँ और तू एक मुसलमान।
हाँ जानता हूँ, तो क्या आप मेरे लिए मुसलमान नहीं हो सकती?
कभी नहीं बाबू, तू यहाँ बार बार आकर टाइम ज़ाया करेगा, तेरे को यहाँ से कुछ नहीं मिलने वाला। चंदा खालिस तवाइफों वाला लहजा बनाते हुए अमान से बात कर रही थी।
देखते हैं आप कब तक मेरे प्यार से भागेंगी। मैं दोबारा आऊँगा।
वो जाने के लिए मुड़ा था कि कुछ याद आया था। वो गुलाब का फूल जो वो चंदा के लिए लेकर आया था वो उससे पकड़ा चुका था।
मेरी मोहब्बत का पहला तोहफा कबूल करें।
अमान ये कहते लंबे लंबे टक भरता बाहर निकल गया था और चंदा एक नज़र गुलाब के फूल को देखती रह गई, जबकि चंदा का दिल किया उस गुलाब के फूल को तोड़ मरोड़ कर फेंक दे, लेकिन ना जाने क्यों उससे कदम खुद ब खुद अलमारी की तरफ बढ़े थे और उससे वो फूल अपनी अलमारी में रख दिया और लेट गई। लेकिन अब नींद कहाँ आनी थी। अमान बाहर निकला तो सबको वहाँ ही बैठे देख उसे हंसी आई थी।
शुक्रिया गंगा, आपने मुझे मिलने दिया। बाबू तो ज़बरदस्ती मिला है, मैंने मिलने नहीं दिया।
वो दबे दबे गुस्से से बोले,
मैं दोबारा भी आऊँगा और अगर ज़बरदस्ती करनी पड़ी तो वो भी करूँगा।
वो मुस्कुराता हुआ अपने ग्लासेस लगाता गार्ड्स को इशारा करता बाहर निकल गया और वहाँ की कई लड़कियाँ उस खूबसूरत लड़की को देख आहें भरती रह गईं। माजी कयान ने हर तरफ एन को ढूंढ लिया था, लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिली थी। वो थक हार कर एक सड़क के किनारे बैठ गया, जहाँ से आती जाती गाड़ियाँ वो देख रहा था। आन, आप मेरे थे ना? आप उस किरण की कैसे हो सकते हैं? आप सच में किसी और के हो जाएंगे आज? आन, आन मुझे आपसे मोहब्बत है। हर तरफ से उसे एन की आवाज़ें सुनाई देने लगी थी, लेकिन उससे आन कहने वाली आज उसे तन्हा कर गई थी।
प्लीज़ मेरा बच्चा, मेरी ऐन, मुझे माफ़ कर दो। एक दफ़ा वापस आ जाओ, अपने आन को माफ़ कर दो, मैं तुम्हारा ही हूँ।
लेकिन जाने वाले कब वापस आते हैं? आन, आप मेरे नहीं थे ना? आप ठीक कहते थे कि मोहब्बत सुकून छीन लेती है। आप ठीक कहते थे। सफ़ेद फ्रॉक पहने बाल बिखेरे हुए वो ना जाने कहाँ चली जा रही थी। आपने सच कहा था, मैं सब कुछ खो दूंगी और मैंने खो दिया। आपकी ऐन खाली हाथ रह गई है। वो चलती जा रही थी। उसकी आंखों से आंसू टिप टिप गिरने लगे थे। उसके पास एक कार आकर रुकी।
अरे बुलबुल, कहाँ जा रही हो इतनी तैयार होकर?
एन ने डर कर खौफजदा नज़रों से उन लड़कों को देखा। वो वाकई सुनसान सड़क पर अकेली चलती जा रही थी। वो वाकई अपने आन के बगैर महफूज नहीं थी। उससे अभी समझ आ रहा था, उसे अब एहसास हुआ था। वो डर कर पीछे होने लगी थी। उसके पास कोई भी नहीं था। वो तीन लड़के गाड़ी से निकले और गंदी नज़रों से एन को देखने लगे थे। उसका दिल कर रहा था वो भाग जाए, अपने आन के सीने में छुप जाए। वो आन की महफूज मेहरबान साए से पहली दफ़ा बाहर निकली थी और फंस गई थी, शायद बर्बाद भी हो जाए। वो चीखती हुई भागने लगी थी। एक लड़के ने उससे पकड़कर ज़ोरदार थप्पड़ मारा था। वो कराह कर नीचे गिरी थी। एन खौफजदा नज़रों से देखते पीछे होने लगी थी। प्लीज़ प्लीज़ जाने दो, एन पीछे होते हुए कहने लगी। तीनों लड़कों की सस्सी निकली थी।
अरे इतना प्यारा माल है, आज रात तो मज़े होंगे। कैसे जाने थे?
एक लड़के ने एन को बाजू से उठाया था कि एन की आस्तीन फट गई थी। उस लड़के के हाथों में उसके आस्तीन का कपड़ा आया था, फिर वो वहाँ ही फेंक दिया।
एन अपने बाजू रोते हुए अपने हाथों से छुपाने लगी थी।
अरे बुलबुल, डर क्यों रही हो? डरो नहीं, तुझे भी मज़े देंगे।
आन प्लीज़ आ जाए आपका बच्चा। वो भागने लगी थी कि फिर से एक लड़की ने उसके बाल दबोचे थे और थप्पड़ मारा था कि एन का होंठ फट गया था। उसका झुमका उतर कर नीचे गिरा था। एक लड़की ने एन को पकड़ा और गाड़ी के अंदर फेंक दिया। एन का सर ज़ोर से गाड़ी के बोनट पर लगा था। उसकी चीख निकली थी। उसके सर से खून निकलने लगा था। अपनी आंखों से उसने बस एक लड़की को अपनी शर्ट उतारते देखा था कि अचानक से एक मास्क पहने, फुल ब्लैक ड्रेस पहने एक लड़का आया था। उसकी वहशत से भरपूर आंखों में वहशत ही वहशत थी कि एन भी कांप गई थी। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि अब वो भाग सके। बस अपने बंद होती आंखों से पहले उसने ऐसा मंजर देखा था कि वो चीख मारती बेहोश हुई थी। उस सामने खड़े Monster के हाथ में उस शर्टलेस लड़के का दिल था। थोड़ी ही देर में वहाँ से एन गायब थी और वहाँ लड़कों की बदतरीन लाशें थीं। वहाँ से एन गायब हो गई थी और वहाँ ही कयान पहुँचा था। वहाँ लाशें देख उसके रोंगटे खड़े हो गए थे। उसने जल्दी से पुलिस को कॉल की। अभी वो वहाँ से जाता है कि उसे वहाँ एन का झुमका और सफ़ेद कलर का कपड़ा मिला था। झुमका देखते ही उसकी रूह फना हुई थी। ये तो उसकी एन का फेवरेट झुमका था जो उससे खुद कयान के साथ जाकर लिया था। उसके हाथ कांपने लगे थे। फिर उसने हर जगह एन को ढूंढा था, लेकिन खोने वाले बिछड़ने वाले मिलते नहीं हैं और ना ही एन मिली थी। वो नाउम्मीद होकर घर आ गया था। नाइला रोती हुई कयान के पास गई, लेकिन उसकी सुर्ख होती आंखें देखकर समझ गई थी कि एन नहीं मिली। कयान, तुम्हें एन नहीं मिली ना? एन मेरी बच्ची नहीं मिली। वो सर हाथों में थाम कर वहाँ ही सोफे पर बैठ गया।
मामा, वो हमें अपने आन को छोड़कर चली गई है मामा, वो चली गई है।
नाइला की आंखों से आंसू बेहिसाब निकलने लगे थे। कयान का चेहरा सर्द पड़ा था। Monster एन को उठाए महलनुमा घर में ले आया था। नाजुक सी लड़की बेहोश थी।
Monster, ये किसे उठा लाए हो?
हॉल में बैठे सिकंदर ने Monster से पूछा।
बाबा, ये कुछ लड़के ज्यादती करने की कोशिश कर रहे थे, इसके साथ मैं बचा कर लाया हूँ।
सिकंदर ने शफकत से एन के सर पर हाथ फेरा।
जाओ, ले जाओ इससे कमरे में और डॉक्टर को बुलाओ। जी बाबा।
वो उसे लेकर कमरे में गया। ये घर था सिकंदर अलीफ ब्लैक Monster का, जिसका काली दुनिया में एक नाम था। ब्लैक Monster का काली दुनिया में रहकर भी सिकंदर ने हमेशा सच्चाई का और सही काम को तरजीह दिया था। सिकंदर का सबसे बड़ा दुश्मन था किंग। किंग काली दुनिया का दूसरा नाम था, जिसके अड्डे पर हर गलत काम होता था। ब्लैक Monster ने कितनी दफ़ा किंग को वार्निंग दी थी, लेकिन कभी नहीं मानता था। किंग ने एक दफ़ा ब्लैक Monster को मारने की कोशिश की थी। सिकंदर ने जावियार को अपने बेटे की तरह रखा था।
अब उनकी काली दुनिया में एन का इजाफा हो गया था। एन नहीं थी उसके पास, ना ही एन का आन था उसके पास। कयान बेटा, मैंने कितना समझाया था कि वो तुम्हें पसंद करती है, उससे शादी कर लो। कयान ने अपनी सुर्ख होती आंखें बंद की थी।
मामा, एन।
वो रोने लगा था। उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। उसे अपना बच्चा, अपनी एन चाहिए थी किसी भी तरीके से, लेकिन जब कोई अपनी मर्ज़ी से जाता है फिर वो कहाँ मिलता है। कयान उठकर छत पर चला गया जहाँ उसकी एन ने प्यार का इजहार किया था। वो जो कि उसके लिए बहुत ख़ास, लेकिन वो समझ नहीं सका था उस वक्त। उसे अभी समझ आ रहा था जब वक्त गुजर गया था, हाथ खाली रह गए थे, कुछ बाकी नहीं बचा था। वो सारी जगह देख रहा था कि कयान की नज़र एक कोने पर पड़ी जहाँ एन की दी गई अंगूठी पड़ी थी। आन, मैं चाहती हूँ आप ये अंगूठी कभी ना उतारें, आपकी एन ने प्यार से दी है। एन की खिलखिलाती आवाज़ कयान को मुस्कुराने पर मजबूर कर रही थी। वो जल्दी से गया और अंगूठी उठाकर अपने होंठों से लगा ली।
तुम्हारी कोई चीज़ मैं अपने पास नहीं रखना चाहता, नफरत करता हूँ मैं तुमसे। होरेन काजमी।
अपने ही कई अल्फाज उसका दिल चीर गए थे। वो अंगूठी को लबों से लगाए वहीं बैठ गया और आंसू बहाने लगा था।
प्लीज़ वापस आ जाओ, मैं वादा करता हूँ कभी थप्पड़ नहीं मारूंगा, कभी गुस्सा नहीं करूँगा, कभी नहीं डांटूंगा। मैं सिर्फ तुम्हारा हूँ, सिर्फ तुम्हारा हूँ।
वो वहाँ ही बैठ कर रोने लगा। फिर से उठकर एन के कमरे में गया। एन और उसकी बड़ी सी तस्वीर लगी हुई थी। वो तस्वीर पर हाथ फेरने लगा था।
मेरी जान, तुम्हारा एन नहीं रह पा रहा था तुम्हारे बगैर।
उसे समझ आ गया था कि एन ही उसकी जान है, लेकिन वो उसे समझने में देर लगी थी।
मैं तुम्हें ढूंढ लूंगा।
आंखों से आंसू टिप टिप गिर रहे थे। एन को होश आ चुका था। वो बेहद डरी हुई थी जब सिकंदर ने आकर उसका सर पे हाथ रखा। पहले तो वो डरी थी, फिर वो सिकंदर के सीने से लगी रो पड़ी थी। अपने दिल का वो बाहर निकाल रही थी, लेकिन वो इस सिकंदर के पीछे खड़े सब आंखों वाले को देखकर एन डर के मारे कांपने लगी थी। सिकंदर ने एन को Monster से हौसला देखा तो मुस्कुरा दिया।
बेटा, ये जावियार है, मेरा बेटा, और आज से तुम मेरी बेटी।
बेटा बेटा लफ्ज़ सुनकर एन का दिल कर रहा था वो रोए चिल्लाए भागकर अपने आन के पास चली जाए, लेकिन वो सोचती थी कयान ने किरण से शादी कर ली होगी और वो इसी गलतफहमी में दूर से दूर भागने के लिए अब ब्लैक महल का हिस्सा बन गई थी। वो आहिस्ता आहिस्ता Monster और सिकंदर से घुल मिल गई थी।
बेटा, अब मुझे बताओ कि आप कहाँ से हो और अकेली क्यों घर से निकली थी? अपने घर वालों के बारे में बताओ, मैं छोड़ आता हूँ। आपको वापस जाना है?
एन ने जल्दी से नफ़ी में सर हिलाया। मेरा कोई नहीं है, मैं कहीं नहीं जाना चाहती। अपनी आंखों की नमी अंदर उतारते हुए एन नम लहजे में बोली।
ठीक है बेटा, अगर तुम्हें यहीं रहना है तो तुम्हें यहाँ के कानून मानने पड़ेंगे और तुम्हें यह भी जानना होगा कि तुम कहाँ पर हो।
क्या मतलब? एन ने सवाल नज़रों से सिकंदर को देखा। फिर सिकंदर ने जो उससे बताया उसके रोंगटे खड़े हो गए थे। नहीं नहीं, मुझे नहीं रहना यहाँ। एन उठ के भागने लगी थी कि सिकंदर ने Monster को इशारा किया था तो जावियार ने उसे पकड़ लिया। वो जावियार के आज़ार में फड़फड़ाने लगी थी। मुझे नहीं रहना यहाँ, छोड़ो मुझे, मैं चली जाऊंगी यहाँ से।
कहाँ जाओगी? दर दर की ठोकरें खाने? फिर से तुम्हें कोई नोच डालेगा, फिर कौन बचाएगा तुम्हें?
सिकंदर कराख्त लहजे में बोला तो एन ने फड़फड़ाना बंद किया।
अगर तुम यहाँ रहोगी तो एक ताकतवर लड़की बन सकोगी जो सबका मुकाबला करेगी। तुम्हें ताकतवर बनाएगा Monster.
लेकिन मैं ये सब कैसे?
तुम सब कर सकती हो बेटा, लड़कियां कमज़ोर नहीं होती।
सिकंदर ने एन के सर पर हाथ रखा तो एन सिसक पड़ी। वो तो डरती थी उस सबसे, वो तो पिस्टल को देखकर उसका दिल बंद होने लगता था। लेकिन ज़िंदगी उसे किस मोड़ पर ले आई थी। ये मंजर है कराची का। एन भाग रही थी। वो ब्लैक महल का ग्राउंड था जो कि कितने ही रकबे पर फैला हुआ था।
और तेज़ भागो एन, और तेज़।
लेकिन एन का सांस फूल रहा था। वो और तेज़ नहीं भाग रही थी। कई दफ़ा Monster से डांट खा चुकी थी और वो लाड से सिकंदर से जावियार की शिकायत लगा चुकी थी, जिसकी वजह से Monster को उस ड्रामेबाज पर गुस्सा भी आता था। वो भाग रही थी, टाइम गुजर रहा था और टाइम गुजरता गया।
ये लो गन एन, और इसे चलाओ।
लेकिन मुझे गन से डर लगता है आन, मुझे डर लगता है गन से। उसे अपनी ही कही बात याद आई थी।
तुम्हें इस डर से निकलना होगा हुरैन काज़मी।
Monster ने गुस्से से कहा। वो कब से उसे समझा रहा था, सिखा रहा था, लेकिन वो सीख नहीं रही थी।
आज से ये हुरैन काज़मी नहीं, हमारी Evil है जो अच्छाई को फैलाएगी और बुराई को ख़त्म करेगी।
सिकंदर ने पीछे से आते हुए एन से कहा तो एन मुस्कुरा दी। फिर एन ने गन चलाना सीख ली थी। पहले पहले उसके निशाने गलत होते थे, लेकिन जब Monster ने कहा कि सामने वो तीन लड़के हैं जिन्होंने तुम्हें नोचना चाहा, तो एन ने हिम्मत करते टारगेट पर नजर रख के फायर कर दिए थे जो निशाने पर लगे थे। उसके जहन में आन की बातें, उसका नफरत भरा लहजा और किरण के साथ शादी वाले सब सीन उसकी आंखों के सामने चलने लगे थे और फिर वो गोलियां चलाती गई, यहाँ तक कि Monster और सिकंदर भी हैरान हुए थे। पाँच साल बाद सिकंदर को किंग ने मार दिया था और भाग गया था। उस ब्लैक महल में अब Monster और Evil ही रहते थे और दो लोगों का इजाफा हुआ था, अमान और लारेब का। अब एन कत्ल करने लगी थी, लोगों में अपनी वहशत फैलाने लगी थी, लेकिन उससे अपने आन की एक ही खबर रखी थी। पर यह सुनकर वो खुश हुई थी कि उसे शादी नहीं की थी, लेकिन अब उसे यहाँ रहकर काम करना था। सिकंदर उस पर और Monster पर जिम्मेदारियां डाल गया था जिसे Evil ने पूरा करना था। अब वो दो किरदार निभाएगी, एक कयान की एन का और दूसरा दुश्मनों के लिए Evil का। हाल आज रात की तैयारी मुकम्मल है ना? Evil ने अमान और Monster से पूछा।
हाँ बिल्कुल, लेकिन कल रात तुमने उस एएसपी को हमारी कार्रवाई की खबर देकर अच्छा नहीं किया।
Monster, तुम नजर रखना बंद करो मुझ पर।
तुम मेरी जिम्मेदारी हो एन, बाबा कहकर गए थे।
मैं एन नहीं Evil हूँ और मैं अपना अच्छा बुरा जानती हूँ। और कयान को अगर मैंने पहले बता भी दिया है तो वो उस जीएसपी को बचा नहीं पाएगा। ये मेरा तुम लोगों से वादा है। इससे पहले हमें अपने बच्चे लारेब से मिलने जाना है। वो तीनों ही हॉस्पिटल के लिए निकल गए थे। लारेब को यहाँ आए दो दिन हो गए थे और सफ़ीर के साथ लारेब की अच्छी दोस्ती भी हो गई थी। फिर उसका अच्छे से ख्याल रख रहा था। उसके भाई ने ख़ास वार्निंग दी थी कि लारेब का ख़ास ख्याल रखा जाए। मुझे एंजल के पास जाना है। एंजल, एंजल! लारेब चिल्लाकर सफ़ीर को बुला रही थी। पास खड़ा एक स्टाफ में से लड़का खूबसूरत सी गुड़िया को हवस भरी नज़रों से देख रहा था। वो उसे इंजेक्शन लगाने के बहाने उसके बाजू को छू रहा था, जबकि लारेब को उलझन सी होने लगी थी। उससे अब खौफ आने लगा था, उससे अपना माजी याद आने लगा था। लारेब को अब आदत होने लगी थी सफ़ीर की, अपने एंजल की। वो अब किसी और के हाथ से ना मेडिसिन खाती थी, ना ही इंजेक्शन लगवाती थी, जबकि वो अहमद बार बार उसके बाजू को टच कर रहा था। सफ़ीर जो लारेब के ही पास आ रहा था, अहमद को लारेब के साथ बदतमीज़ी करते देख उसका गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचा था। उसके हॉस्पिटल में ये सब हो रहा था, वो कैसे बर्दाश्त करता। जल्दी से वो दो कदम का फासला तय करता, एक ही जिस्म में आ जाता, अहमद को पकड़कर मारने लगा था।
तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी पेशेंट को हाथ लगाने की?
सफ़ीर ने अहमद को दो थप्पड़ मारे। अहमद घबरा गया था। लारेब अपने एंजल को टिशुम टिशुम करते देख अपना रोना भूलकर हॉस्पिटल बेड पर खड़े होकर बच्चों की तरह उछल उछल कर तालियां मारने लगी थी।
वो मेरी जिम्मेदारी है, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई उसके साथ ये सब करने की?
अंदर आते Evil, Monster और अमान ने जब ये मंजर देखा तो मुतमईन हुए थे कि लारेब महफूज हाथों में सौंप दी गई है, लेकिन अहमद की मौत पक्की थी।
सर प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे, माफ़ कर दे।
अहमद माफिया मांगने लगा था। सफ़ीर लारेब को तालियां मारता देख हैरान हुआ था। वाह एंजल, आपने इस बेड अंकल को मारा, मुझे बहुत मज़ा आया। लारेब बेड से उतरती सफ़ीर की गले लग गई थी और सफ़ीर का अपने साथ नरम गुलजार जिस्म लगना उसे धचका दे गया था। और फिर लारेब लग भी तो बेहद खूबसूरत और मासूम थी और ये मंजर तीनों ने देखा था। और फिर वो अंदर चले आए।
मेरी गुड़िया।
अमान ने लारेब को पुकारा तो लारेब हैरान होते हुए अमान को देखने लगी। लारेब सफ़ीर से अलग होती खुश होती अमान के गले लग गई। बड़ी आप ही भाई, वो बारी बारी सबके गले लगी थी। बड़ी आप मुझे छोड़ गए थे ना, इस बेड अंकल ने मुझे बेड टच किया यहाँ। वो अपना बाजू और गर्दन दिखाने लगी। उन तीनों की आंखों में वहशत आई थी जो कि अब उस अहमद लड़के पर निकलनी थी। अहमद तो इस वक्त वहशत आंखें देख डर गया था और भाग निकला। तीनों ने सफ़ीर का शुक्रिया अदा किया था।
अमान, तुम अपनी बहन को मेरी ज़िम्मेदारी पर देकर गए थे तो ये मेरा फ़र्ज़ बनता था। और सॉरी कि हमारे स्टाफ में से किसी ने बदतमीज़ी की। आइंदा मैं ख्याल रखूँगा।
सफ़ीर मुस्कुराता हुआ Evil और Monster को भी मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। उन तीनों के दिमाग में एक ही बात आई थी, हम बहुत जल्द तुमसे मिलेंगे सफ़ीर शाह। Evil ने मुस्कुराकर सफ़ीर को कहा था। सफ़ीर भी मुस्कुरा दिया।
जी बिल्कुल, ज़रूर।
काफ़ी देर वो बैठकर सफ़ीर के बारे में जानते रहे थे और लारेब की हालत के बारे में भी पूछा। सफ़ीर ने मुतमईन किया था कि लारेब ठीक हो जाएगी, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। फिर वो लारेब को छोड़कर चले गए। उन्हें यकीन था कि जब तक सफ़ीर है वो उधर महफूज है। उन लोगों के जाने के बाद लारेब ने ज़िद करके सफ़ीर से आइसक्रीम और बाद में पिज़्ज़ा मंगवा लिया था। सफ़ीर हैरान था कि ये छोटी सी लड़की इतना कैसे खा लेती है। वह हैरानगी से लारेब को पिज़्ज़ा खाते देख रहा था। उसे बच्चों की तरह पिज़्ज़ा खाते देख सफ़ीर के लबों पर मुस्कुराहट आई थी। आधा पिज़्ज़ा उसके मुंह से बाहर गिर रहा था, आधा मुंह में था। जब लारेब ने अपनी काली आंखें उठाकर मासूमों की तरह सफ़ीर की तरफ देखा तो सफ़ीर को भी अपने आप को तकते पाया। एंजल, आप खाएंगे? भरे मुंह से वो सफ़ीर को कहने लगी और एक पीस पिज़्ज़े का उठाकर उस पर केचप लगाकर वो सफ़ीर के पास चली गई।
नहीं नहीं फेरी, मुझे नहीं खाना।
लेकिन लारेब कहाँ बाज आने वाली थी। वो उसे ज़बरदस्ती खिलाने लगी कि सफ़ीर की सफ़ेद शर्ट पर बहुत सारा केचप गिर गया था। ओहो सॉरी एंजल, वो उसकी शर्ट पर केचप गिरता देख मासूमियत से बोली।
कोई बात नहीं फेरी, लेकिन मुझे ज़िद्दी बच्चे अच्छे नहीं लगते ना, और तुम तो अच्छी बच्ची हो ना, ऐसे ज़िद नहीं करते, तो आइंदा आपने ज़िद नहीं करनी।
उसे प्यार से समझा रहा था, लेकिन वो सुनी कब रही थी। उसका तो सारा ध्यान पीछे पर था। वो अपनी बात को इग्नोर होते देख नफ़ी में सही लाते उठकर शर्ट धोने चला गया, लेकिन सफ़ेद शर्ट पर दाग रह गया था। दिन ख़त्म हो गया था और आज के वाक़े ने सफ़ीर को जल्दी मुश्किल में डाल देना था, लेकिन वो नहीं जानता था।
गंगा, मुझे एक बार मोनिका से मिलने दो, सिर्फ एक बार।
अर्जुन गंगा के सामने बैठा उसे कह रहा था।
अरे छोकरे, उठ यहाँ से, तेरी कोई औकात नहीं है। तेरे जैसे मर्द होते हैं जो लड़कियों को मोहब्बत की राहों में लाकर उन्हें जलील कर देते हैं।
अर्जुन का चेहरा लाल हुआ था इतनी बेइज्जती पर।
गंगा, मुझे मोनिका से मिलना है।
वो तेरी मोनिका नहीं, अब चंदा है, आई समझ, इस कोठे की चंदा। अब उठ और निकल यहाँ से।
गंगा, मैं जल्द आऊंगा अपनी मोनिका को लेने, वो मेरी है, सिर्फ मेरी।
हट भाई यहाँ से, तूने खुद उसे छोड़ा था, अब वो तेरी नहीं इस कोठे की चंदा है। अर्जुन इतनी ज़िलालत पर वहां से निकला था और चंदा जो अपने कमरे के दरवाज़ों के पीछे खड़ी अर्जुन की आवाज़ें सुनकर कांप गई थी। उसे डर था कि वो फिर से उसे न ले जाए। जो उससे उसके साथ किया था वो कभी अर्जुन को माफ़ नहीं कर सकती थी। वो अनजाने में ही अर्जुन और कल के आए लड़के अमान का मुआवजा करने लगी थी। डीएसपी ने कयान के सामने नवाज़ खान की रिपोर्ट रखी थी, जो दुनिया के सामने तो शरीफ था लेकिन अंदर से ज़मीर फरोश था। वो अंदर ही अंदर अपने मफाद के लिए अपने मुल्क की जड़ें खोखली कर रहा था। नवाज़ खान असले का कारोबार करता था और गैर ममालिक में असला फ़रोख्त करता था।
सर, ये तो किंग का खास बंदा है। हाँ कयान, और तुम्हें अब इसे पकड़ना है। और कयान काजमी, अभी तक तुमने एविल के बारे में कोई मालूमात हासिल नहीं की।
कयान ने रात का सोचते सबसे लब मीचे थे कैसे वो उसके करीब थी, लेकिन वो बेबस था।
जी सर, इंशाल्लाह बहुत जल्द उसे पकड़ लेंगे। कयान, तुम्हें टारगेट दिया था कि तुमने उन्हें पकड़ना है, बस तुम कोई काम करते नजर नहीं आ रहे।
कयान को तो उसकी धमकी भी याद आई थी। आज रात डीएसपी सरफराज की मौत का परवाना दिया था।
सर, मुझे कल रात एविल की कॉल आई थी और उसने मुझे डीएसपी को मारने की धमकी दी थी।
वो Evil की मसावत को छुपा गया था, वरना उसकी और बेइज्जती होती।
क्या मतलब? सरफराज से उसकी क्या दुश्मनी? पता नहीं सर, लेकिन वो कहती है कि वो गद्दार है और उसकी मौत Evil के हाथों लिखी है, इसीलिए सर उनको प्रोटेक्ट करने का इंतज़ाम करना है। आज तो सरफराज के बेटे की शादी है ना? जी सर, हमें वहाँ ही इंतज़ाम करना है। ओके, तुम जाओ कयान, और सरफराज को कुछ होना नहीं चाहिए, और सरफराज को भी इतला कर दो। Okay sir.
वो सलूट मारता वहाँ से चला गया।
नवाज, मेरे बेटे को तुम्हारी बेटी पसंद आ गई है, तो कल तक तुम्हारी बेटी इधर पहुंच जानी चाहिए। उसके लिए तुम्हें जितने भी पैसे चाहिए वो दे देंगे।
नवाज माला का सुनकर परेशान हुआ था। वो अपनी बेटी को उधर भेज नहीं सकता था, चाहे जो भी हो, उसकी बेटी थी, बहुत मासूम थी और इन जलादों में आकर नहीं रह सकती थी। वो तो उसको अज़ियत देकर तोड़ देते।
जी किंग।
वो परेशानी से बोलता उठ खड़ा हुआ था। अगर वो अभी किंग के सामने बोलता तो वो उससे भी मार देते और माला को तो किसी भी तरीके से ले ले आते। माला शॉपिंग मॉल से निकल रही थी कि उसके सामने अदील आया था। वो कल यूनी वाले लड़के को देखकर गुस्सा हुई थी। तुम फिर आ गए मेरे रास्ते में, कहीं मेरा पीछा तो नहीं कर रहे? वो आंखें सुकेरती अदील को बेहद प्यारी लगी थी। उसका दिल कर रहा था अभी उसकी कुर्बत को महसूस करने को, लेकिन वो अभी बेबस था। उसने अपने बाप को कह दिया था। इसका मतलब था दो दिन तक ये लड़की उसके कमरे में मौजूद होगी।
फिर बस मैं और मेरी माला।
अदील अपनी सोच सोचता मुस्कुराया था और माला ने उसे पागलों की तरह मुस्कुराते देखकर जाने के लिए चल पड़ी थी। अदील ने उसे जाते देखा तो फिर से उसके सामने आया था।
बात तो सुने।
माला भी रुक गई थी।
माला, क्या आप मेरी फ्रेंड बनेगी?
वो अपना हाथ आगे करता माला को हैरान कर गया। आपको मेरा नाम कैसे पता? वो हैरानगी से पूछने लगी।
मैं जिसे पसंद करता हूँ उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन रखता हूँ।
हम्म, बहुत अच्छा है, लेकिन मुझे फ्रेंड बनाना पसंद नहीं, इसलिए सॉरी। वो मुंह के डिज़ाइन बनाते अपनी गाड़ी में बैठने लगी कि उसकी नज़र टायर पंचर पर पड़ी थी। ओह शिट, ये कैसे हो गया? वो सदमे के मारे मुंह खोले खड़ी थी। उसके पापा ने कहा भी था कि साथ में ड्राइवर ले जाना, लेकिन वो ज़िद्दी इतनी थी कि अकेले ही निकल आई थी। पीछे खड़ा दिल मुस्कुराया था।
अरे माला, क्या हुआ?
कुछ नहीं। वो इधर उधर कैब ढूंढने लगी थी।
माला, ये तो टायर पंचर हो गया। चले मैं आपको छोड़ देता हूँ।
क्यों? मैं आपके साथ क्यों जाऊँ? आप हैं कौन? वो अपनी कमर पे हाथ रखते लड़ाई करने वाले अंदाज से बोली।
हम फ्रेंड हैं ना?
नहीं, हम फ्रेंड तो नहीं हैं। मैंने कब आपसे फ्रेंडशिप की? माला चेहरे पर गुस्से के तासुरात लाती हुई उससे पूछने लगी।
देखिए, आपके पापा नवाज अंकल और मेरे पापा दोनों दोस्त हैं। मैं जानता हूँ आपके पापा को।
क्या आप जानते हैं मेरे पापा को? वो मासूमियत से बोली तो अदील ने अपनी मुस्कुराहट रोकी।
हाँ ना, मैं जानता हूँ आपके पापा को। तो चलिए आइए, मैं आपको ड्रॉप करूँगा। आप मुझ पर यकीन कर सकती हैं।
माला थोड़ी देर सोचती रही। रात भी होने वाली थी, इसलिए वो अदील की गाड़ी में बैठ गई थी। अदील को उसकी मासूम बातें और मासूम हरकतें बहुत अट्रैक्ट कर रही थी। वो तो उसके जिस्म को हासिल करना चाहता था, लेकिन वो उसके पास से उसे ले जा सकता था। लेकिन ना जाने क्यों अदील को ये ठीक नहीं लगा। वो बेशक उसके जिस्म को हासिल करना चाहता था, लेकिन उसका दिल माला के लिए नरम पड़ रहा था। वो चाहता था वो उससे निकाह करे, इसीलिए वो उसे टाइम दे रहा था। हज़ारों लड़कियों को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करने वाला आज एक लड़की की कुर्बत के लिए तड़प रहा था। Thank you Adeel. माला ने पहली दफ़ा उसका नाम लिया जो अदील को बहुत अच्छा लगा। अदील को अपना नाम पहली दफ़ा इतना अच्छा लगा था।
तो अब हम फ्रेंड्स?
अदील ने मुस्कुराते हुए दोबारा से अपना हाथ माला के आगे कर दिया। ओके, तुमने मुझे ठीक तरह से घर में पहुंचाया, इसलिए अब तुम बार बार कह रहे हो तो हम फ्रेंड्स बन जाते हैं। वो भी मुस्कुराती अपना नाजुक हाथ अदील के हाथ में दे गई। अदील के दिल में अजीब सी बेचैनी हुई थी। वो उसकी मासूम सी नीली आंखों में अपने आप को डूबता हुआ महसूस कर रहा था। नवाज से बालकनी से माला को अदील के साथ देखा और परेशान हुआ, यानी कि किंग उसकी बेटी तक पहुंच गया था। उसे अब किसी भी तरह से माला को दूसरे मुल्क भेज देना था ताकि वो जल्लादों से दूर रहे। लेकिन उसे ये नहीं पता था कि इन सबसे बड़ा एक और जल्लाद भी है जो उसकी बेटी से इश्क करता है।